दोस्तो अगर आप भी भारती टीम के चैंपियन बनने से खुश हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तो वर्ल्ल चैंपियन बनकर वतन लोटी टीम इंडिया सभी खिलाडी प्रधान मंतरी मोधी जी से मिलने पहुंचे प्रधान मंतरी आवास उसी दर्मियान मोधी जी ने विराड के साथ कर दिया कुछ ऐसा जिसे देखकर करोडो क्रिकेट फैंस कियांके फटी की फटी रह गई हर कोई सोचने पर हो गया मजबूर तो आखिर मोदी जी जी ने विराट के साथ ऐसा क्या कर दिया कि पूरे हिंदुस्तान में उतल पुतल मच गया मोदी जी की ह Agricत दे कर कैसा था विराट कोली का रियाक्शन भावु कर देने वाला बलमहा विराट कोली और मोदी जी के बीच हुआ हम आपको जरूर दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रोज शर्मा विराट कोली में कौन है सबसे महान किराडी नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा दोस्तों टीम इंडिया टी-20 वर्लकप की ट्रॉफी जीत कर 17 साल बाद अपने सपने को पूरा कर लिया और चमचमाती हुई ट्रॉफी को अपने नाम कर लिया यह उपलबधी टीम इंडिया ने रोज शर्मा की कप्तानी में हासिल की है जिस से पूरा हिंदोस्तान खुशे से जूम उठा मानो देश में दोबारा दीपा वली मनाई जा रही हो हर कोने में हिंदोस्तान के जश्न का माहौल चाया हुआ है वहीं अब भारती टीम के लंब इंतजार के बाद सबी खिलारी बारबडोस से रवाना होकर सुबच्छा बजे दिल्ली एरपोर्ट पहुँचे जहां पर लाकों की तादाद में भारती फैंस खिलारीों के सम्मान में जमाउडा लगा कर खड़े थे पूरा हंदुस्तान खुशे से जूम रहा था और सबके आँखों में खुशी के आँसु नजर आ रहे थे और ढोल नगारे के साथ हर कोई तैनाथ था एरपोर्ट से सबी खिलारी होटल पहुँचे और वहां पर कुछ देर आराम करने के बाद सबी खिलारी होटल से प्रधान मंतरी आवास पहुचे आपको बता दें टीम इंडिया के स्वागत के लिए प्रधान मंतरी भवन दुलहं की तरह सजाए गया था खुद भारत की SSV प्रधान मंतरी जी भारती खिलारी की स्वागत में पलके बिछाए हुए थे और जैसे ही भारती खिलाडी प्रधान मंतरी भवन आये उन्हें खुच जाकर मोधी जी ने सभी खिलाडीयों को रिसीप किया सभी खिलाडीयों के सामने हाँ जोड़कर बारी बारी उन्होंने सब का स्वागत कि और जस्पीत बुमरा हर दिक पार्णिया से हाँ जोड़कर उन्होंने मुलाकात की हर एक खिलाडी को जीत की बढ़ाई दी उनके भी चेरे पर जीत का जश्न दिखाई दे रहा था मोधी जी भी काफी खुश नजर आ रहे थे हर खिलाडी उसे उन्होंने मुलाकात की कफी देर तक बात चीत किया लेकिन इस दर्मियान एक ऐसा बाक्या हुए जसने हर किसी को हिला कर रख दिया जी हाँ बारी बारी मोधी जी हर खिलाडी से मुलाकात कर रहे थे और दर्मियान उनके आगे विराट कोली आये लेकिन मोधी जी ने कोली को नजर अन्दाज कर दिया और डारेक्टर रोज शर्मा ने हाथ मिलाने पहुंच गई इन अजारा देखकर तो हर कुसी की बोलती बंद हो गई हर कोई सोचने पर मजबूर हो गया कि आखिर मोधी जी ने ऐसा क्यों किया विराट को नोंने क्यों नजर अन्दाज कर दिया किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था देखते ही देखते ही अलम हाँ सोचल मीडिया की गलियों में बवाल मचाने लगा और हर किसी के मन में सवाल उठने लगे कि आखिर मोधी जी ने यह क्यों किया इसके बाद विराट भी मायूस दिखाई दे रहे थे वहीं जब सभी खिलारियों ने मोधी जी से मुलाकात कर जीत का जश्न मनाया ब्रेकफस्ट किया रान मंत्री भवन में काफी समय तक टीम इंडिया ने टाइम स्पेंड किया लेकिन दोस्तों अब आपको क्या लगता है मोधी जी को विराट कोलिक साथ ऐसा वेवहार करना चाहिए थै या नहीं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताई और ऐसी ने वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद